आज मैं आपको एक बहुत इंटरेस्टिंग चीज बताने वाला हूँ। हर पांच मिनट में आपको ट्रेंडिंग टॉपिक्स मिलेंगे। अब आप कौन सी निश के ऊपर अपना ब्लॉग क्रिएट कर चुके हैं या करने वाले हैं, चाहे वर्डप्रेस यूज करते हैं या फिर ब्लॉगर, वो हेल्थ से रिलेटेड है, स्पोर्ट्स से रिलेटेड है, एस्ट्रोलॉजी से या फिर एंटरटेनमेंट से रिलेटेड है, इस तरह के और काफी सारे आपको टॉपिक्स मिलने वाले हैं। हर पांच मिनट में आपको ट्रेंडिंग टॉपिक मिलेंगे। इस चीज को आप ध्यान से समझना। मैं गूगल ट्रेंड्स की बात बिल्कुल नहीं करूंगा आज। आज मैं आपको कुछ नया बताऊंगा जिससे आपको बहुत हेल्प मिलेगी। अगर आप यूट्यूब का चैनल स्टार्ट करना चाहते हैं या फिर कर चुके हो, उसके लिए भी आपको टॉपिक्स नहीं मिल रहे, वीडियोस किस पे क्रिएट करें, तो आज मैं आपको वो भी बताने वाला हूं। पर उससे पहले आपको एक चीज का ध्यान जरूर रखना है। अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं करा तो सब्सक्राइब के बटन पर क्लिक करें और इस बेल आइकन को प्रेस करने के बाद ऑल के ऊपर जरूर क्लिक करें। मैं हूं vedant और welcome है आपका techno vedant चैनल में। कितने लोग इसी चीज में फेल हो जाते हैं यूट्यूब वीडियोस को क्रिएट करने में, क्योंकि उनके पास टॉपिक्स रेगुलर नहीं होते, इसलिए वो ज्यादा वीडियोस नहीं बना सकते। और ब्लॉगिंग में भी यही होता है, वर्डप्रेस और या ब्लॉगर, जो भी प्लेटफॉर्म आप यूज कर रहे हैं फ्रेंड्स, उसके लिए अगर आपको कंटेंट नहीं मिलता तो आपका भी इंटरेस्ट लूज हो जाता है। और आज मैं आपकी इसी प्रॉब्लम को सॉल्व करने वाला हूं। पर उससे पहले आपको ये पता होना चाहिए कि गूगल एडसेंस की पॉलिसी में कौन-कौन सी लैंग्वेजेस आती है। मैं तो आपको सारी लैंग्वेज बता दूंगा, पर उसमें से कितने भाइयों को यही प्रॉब्लम आएगी जिनको पता ही नहीं कि गूगल एडसेंस का अप्रूवल किस लैंग्वेज में मिलेगा, तो वो जानना भी आपके लिए बहुत जरूरी है। उसके लिए मैं नीचे डिस्क्रिप्शन में एक लिंक दूंगा। जैसे ही आप उस लिंक पे क्लिक करेंगे डायरेक्ट इस पेज में आ जाएंगे और इस पेज में आपको सारी डिटेल्स मिल जाएगी कि गूगल एडसेंस किस लैंग्वेज को सपोर्ट करता है। सपोर्टेड लैंग्वेज के नाम से वो लिंक होगा। जब आप उस पर क्लिक करेंगे तो आपके पास ये सारी डिटेल्स आ जाएंगी। यहाँ पर आप देखेंगे कुछ नंबर्स लिखे हैं, वन टू थ्री टू, किसी में टू, किसी में वन टू थ्री, किसी में टू थ्री। ये नीचे आपको कुछ बताया है। अब मैं आपको एक चीज सिखाना चाहता हूँ, इसलिए मैं इसका मीनिंग नहीं बताऊंगा। बताने को मैं एक मिनट में बता सकता हूँ। अगर मेरे कुछ भाइयों को इंग्लिश समझने में प्रॉब्लम आती है तो जस्ट उन्होंने इस सारे कंटेंट को कॉपी करना है, गूगल ट्रांसलेट में जाना है, इंग्लिश को सिलेक्ट करना है और उसके बाद जो वहां से कॉपी करा है इसे पेस्ट कर देंगे और जो आपकी लैंग्वेज है उसको यहाँ से जरूर सिलेक्ट करें और जो ये लिखा है वो सारा उस लैंग्वेज में कन्वर्ट हो जाएगा। आप सब ये जानते होंगे, पर मे बी कुछ लोग इसको यूज नहीं करते, जिसकी वजह से उनकी नॉलेज थोड़ी अधूरी रह जाती है। तो मैं पूरी नॉलेज देना चाहता हूँ अपने चैनल से, इसलिए जहां पे भी आपको प्रॉब्लम आए आप उसे कॉपी और पेस्ट करके अपनी लैंग्वेज में ट्रांसलेट कर सकते हैं। अब आपको ट्रेंडिंग टॉपिक कहाँ से मिलने वाले हैं, चाहे आप हिंदी में लिखना चाहें, इंग्लिश में लिखना चाहें या किसी और लैंग्वेज में लिखना चाहें, आपको गूगल के अंदर जाके लिखना है नव भारत ऑनलाइन न्यूज। आप चाहे तो कोई भी न्यूज वेबसाइट को कर सकते हैं। एग्जाम्पल मैं इसका दूंगा। यहाँ से मैंने वेबसाइट ओपन करी और यहाँ पर आप देखेंगे आपको अच्छे खासे टॉपिक्स की लिस्ट मिल जाएगी। पर अगर आप ये समझ रहे हैं इन्हीं टॉपिक्स को कॉपी पेस्ट करना है और वीडियो को यहाँ स्टॉप कर देंगे तो आप ही का नुकसान होगा। आपके पास ना तो ट्रैफिक आएगा और आपकी मेहनत यहीं पे वेस्ट हो जाएगी। पेज को मैंने पूरा नीचे करा। अब आप कौन सी स्टेट से बिलोंग करते हैं, बिहार, हरियाणा, लखनऊ, मुंबई, इस तरह की फ्रेंड्स आपको काफी स्टेट्स यहाँ से मिलने वाली है। अगर आप स्टेट वाइज न्यूज देना चाहते हैं तो अपनी स्टेट के ऊपर क्लिक करेंगे। अगर आप ओवरऑल सारी न्यूज देना चाहते हैं किसी भी चीज से रिलेटेड तो उसके लिए क्या करना पड़ेगा अब मैं आपको वो बताता हूँ। अगर आप अपनी सिर्फ न्यूज वेबसाइट बना रहे हैं, हिंदी न्यूज वेबसाइट, तो एक निश को पकड़ सकते हैं, breaking news, daily news, Indian lockdown या फिर Bank holidays, SSC, Delhi police result, इस तरह से आप किसी भी एक लिंक के ऊपर क्लिक करें। फॉर एग्जाम्पल मैंने एसएससी दिल्ली पुलिस रिजल्ट के ऊपर क्लिक करा, अब मेरे पास सारी लेटेस्ट न्यूज आएगी और थोड़ी थोड़ी देर में फ्रेंड्स ये अपडेट होती रहती है, तो आपको अच्छा खासा कंटेंट मिलने वाला है। यहाँ से आपके पास न्यूज़ की कभी भी कमी नहीं रहेगी। आपकी निश अगर astrology, lifestyle, entertainment, sports, top stories, इस तरह की न्यूज़ है तो फ्रेंड्स आप यहाँ से अच्छी खासी लिस्ट निकाल सकते हैं। नीचे आप देखेंगे आपको अच्छी खासी लैंग्वेज मिल रही है। क्या ये लैंग्वेज गूगल एडसेंस सपोर्ट करता है या नहीं, उसके लिए जो मैं लिंक दे चुका हूं फ्रेंड्स उसमें जाके आप जरूर देखें। ये तो मैंने सिर्फ अभी एक न्यूज़पेपर का आपको आइडिया दिया और आप सब जानते हैं इस तरह के बहुत सारे न्यूज़पेपर है जहां से आपको ट्रेंडिंग न्यूज़ इजीली मिल सकती है। अब आपके दिमाग में क्वेश्चन आ रहा होगा कि ट्रेंडिंग न्यूज़ से हमें क्या बेनिफिट होगा, हम तो कॉपी पेस्ट बिल्कुल नहीं कर सकते। आपको कॉपी पेस्ट नहीं करना, आप इस न्यूज़ पे ध्यान देना अब जो मैं आपको बताने वाला हूँ। फॉर एग्जाम्पल यहाँ से लाइफस्टाइल में मैंने अक्षय कुमार के ऊपर क्लिक करा और उसके बाद आपको एक ये टाइटल मिल गया। ये सारे लेटेस्ट न्यूज़ होती है, ट्रेंडिंग न्यूज़ होती है। यहाँ से आपने टाइटल के अंदर कुछ चेंज करना है, एज इट इज आपने कॉपी नहीं करना। और उसके बाद जब आप पेज नीचे करेंगे तो फ्रेंड्स आप देखेंगे यहाँ से मुश्किल से फाइव सिक्स लाइन्स है, इनको आपने पढ़ना है और अपनी लैंग्वेज में उसी समय कन्वर्ट करना है। लैंग्वेज में मतलब अपने वर्ड्स में। अगर यहाँ पे लिखा है गिरते बालों के लिए, इसी वर्ड को आप लिख सकते हैं ज्यादा बाल गिरने के बाद, मतलब आपने इस तरह से वर्ड्स को यूज करना है। अब आपके पास ट्रेंडिंग न्यूज आ चुकी है, आपने उसकी लाइंस को चेंज करना है और ज्यादा टाइम आपको बिल्कुल नहीं लगेगा। अब आप देखेंगे यहाँ पे मुश्किल से साढ़े तीन लाइन है। अमिताभ बच्चन के बारे में कहा जाता है, लोग अमिताभ बच्चन के बारे में कहते हैं। अब आप यहीं से समझ जाएंगे जो लाइन यहाँ लिखी है मैंने उसको कैसे एक ही सेकंड के अंदर चेंज कर दिया। तो यहाँ से अगर आपको इस लाइन को पढ़ के अपनी लैंग्वेज में चेंज करना है तो बहुत ईजिली आप उसे कर सकते हैं और आपको ये सब टाइप करने की भी जरूरत नहीं है। यहाँ पर लिखा है अमिताभ बच्चन के बारे में कहा जाता है। मैं गूगल ट्रांसलेट में जाऊंगा, हिंदी को सिलेक्ट करूंगा, यहाँ से मैंने सारा कंटेंट डिलीट करा और यहाँ से आपने Mic को ऑन करना है और जो बोलना चाहते हैं आप इजीली बोल सकते हैं। भले इस न्यूज़ को आप अपने मोबाइल में ओपन करें, मोबाइल में देखने के बाद आप यहाँ से क्लिक करके उसे बोलना शुरू कर दे। लोग अमिताभ बच्चन के बारे में कहते हैं। आप देखेंगे जो मैंने लाइन बोली इजीली वो टाइप हो गई। एक तो आपका टाइप होने का टाइम बच गया, ट्रेंडिंग न्यूज का आपको आइडिया मिल गया। अब होती है इमेजेस। अगर आप मेरे पुराने सब्सक्राइबर्स हैं तो जरूर जानते होंगे, नहीं तो मैं आपको थोड़ी सी हिंट दे देता हूँ। आप कहीं से भी जब इमेज को लेते हैं तो उसके अंदर किसी भी ब्रांड का, किसी भी कंपनी का वाटरमार्क बिल्कुल नहीं होना चाहिए। तो अगर किसी न्यूज़ वेबसाइट से आप किसी भी इमेज को उठा रहे हैं तो अगर उस न्यूज़ वेबसाइट का उसके अंदर वाटरमार्क है तो आपको वो रिमूव करना पड़ेगा। नहीं तो फ्रेंड्स आप उस न्यूज़ वेबसाइट का नीचे क्रेडिट लिंक दे सकते हैं, उसमें कोई हार्म नहीं है। आप किसी टिप्स एंड ट्रिक्स के ऊपर वीडियो बना रहे हैं, मोबाइल के ऊपर वीडियो बना रहे हैं, तो आप कहीं से भी मोबाइल को डाउनलोड कर सकते हैं। इनफैक्ट कंपनी भी यही चाहती है कि आपकी वेबसाइट में ट्रैफिक ज़्यादा है और उन्हीं का ब्रांड आप उसे प्रमोट करके दे रहे हैं फ्री में, तो वो क्यों आपको कॉपीराइट स्ट्राइक देगी। बस किसी भी कंपनी का वेबसाइट का उस इमेज के ऊपर वाटरमार्क नहीं होना चाहिए। अब जैसे मैंने अमिताभ बच्चन वाली लाइन बोली, इसको फटाफट टाइप करने में आपको पांच मिनट नहीं लगेंगे, आपके पास एक कंटेंट आ गया। और अमिताभ बच्चन की फोटो आप कहीं से भी उठा सकते हैं इंटरनेट से, बस वाटरमार्क का आप जरूर ध्यान रखें। उसके बाद आप देखेंगे नीचे गोविंदा की लाइन आ रही है। मैं आपको इसका भी एग्जांपल बता देता हूँ। अपने जमाने के सुपरहिट एक्टर गोविंदा भी फील्ड में काफी एक्टिव रहने के दौरान ही गंजेपन का शिकार होने लगे। इस लाइन को भी आप बहुत ईजिली चेंज कर सकते हैं। इसको आप इस तरह से लिख सकते हैं, आप सब जानते हैं गोविंदा एक सुपरस्टार एक्टर है, उन्होंने शूटिंग्स के काफी वर्ल्ड रिकॉर्ड बनाया और उस बिजी टाइम के दौरान उन्हें भी गंजेपन का शिकार होना पड़ा। आप देख रहे हैं इससे लाइन का मतलब तो वही है, पर कंटेंट मेरा पूरा चेंज हो गया, एक यूनिक आर्टिकल मिल गया। आपको ये ज्यादा टाइम नहीं लगेगा, बस एक बार पढ़ना है, उसी समय लाइन को कन्वर्ट करें। और कन्वर्ट भी कैसे करना है, गूगल ट्रांसलेट को यूज करके। इससे आपकी मेहनत बहुत कम लगेगी। अब यहाँ से मैं फुटर पे ले जाता हूँ और आप देखेंगे आपको कितना कुछ यहाँ पे मिलने वाला है। आप कुछ भी करें, कैसे भी करें फ्रेंड्स, आपको मेहनत करनी ही पड़ेगी थोड़ी बहुत, और यहाँ से आपको अच्छा खासा आइडिया मिल जाएगा। और न्यूज़ वेबसाइट सिर्फ नव भारत ही नहीं है, बहुत सारी आपको ऐसी न्यूज़ वेबसाइट मिलेगी। यहाँ पे अगर मैं ऑनलाइन हिंदी न्यूज़ लिख के भी एंटर प्रेस करता हूँ तो आप देखेंगे यहाँ पे आज तक, अमर उजाला, भास्कर, जागरण, जी न्यूज़, इस तरह की बहुत सारी आपको साइट्स मिलने वाली है जहाँ से आपको पाँच-पाँच मिनट के अंदर Unlimited Trending Topics मिलने वाले हैं। और यूट्यूब वीडियो के लिए भी सारे लोग ऐसे ही करते हैं, अपना फेस नहीं दिखाते, मोबाइल Laptop ऑन कर दिया, वॉइस ओवर करी और उसके ऊपर इमेजेस लगा दी। अगर आप गोविंदा के बारे में बता रहे हो तो ऑब्वियसली गोविंदा की इमेज आएगी, अक्षय कुमार, अमिताभ बच्चन, इस तरह के। या फिर अगर आप हेल्थ से रिलेटेड कोई चीजें बता रहे हो तो आपको हेल्थ से रिलेटेड इमेजेस लगानी पड़ेगी, बाकी वॉइस ओवर आपकी चलती रहेगी। इसी तरीके से फ्रेंड्स ट्रेंडिंग टॉपिक मिलते हैं। गूगल ट्रेंड्स पे भी आपको इतना डेटा नहीं मिलेगा जितना इन न्यूज वेबसाइट से मिल जाएगा। I hope आपको वीडियो जरूर अच्छा लगा होगा, इसे लाइक और शेयर जरूर करें। ऐसे ही इंटरेस्टिंग टॉपिक के साथ मैं आपको फिर से और बहुत जल्दी मिलने वाला हूं। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।